हे गाइस, स्वागत है आप सभी का हमारा आपके चैनल पे At mix में। तो आज की इस video में हम बात करने वाले हैं street dog के बारे में कि अगर आपके पास एक कोई street dog है या फिर आपके आस पड़ोस में है या फिर आपके घर में आप पाल रहे हो या फिर आप गांव में रहते हो और आपके पास अच्छा एक street dog है बट उसकी हेल्थ अच्छी खासी ग्रो नहीं हो रही, तो किस तरह से उन्हें डाइट देना चाहिए, क्या क्या स्पेशल रेसिपी होती है वो आपको इस video में बताने वाला हूँ और उसको क्या क्या आपको खाना देना चाहिए जिसके कारण उसकी हेल्थ अच्छी खासी बढ़े, वो मोटा हो और आपका dog काफ़ी अच्छा हेल्दी और फिट रहे। ऐसे मैंने बहुत सारे जो Dogs के ऊपर diet plan बनाया और सबके dog काफ़ी ज़्यादा हेल्दी फिट है और बहुत सारी ऐसी video भी बनाई है जिसके कारण आपके dog को काफ़ी ज़्यादा फ़ायदा होगा। तो इस चैनल को ज़रूर से सब्सक्राइब करके रखिएगा और बेल नोटिफिकेशन ज़रूर से ऑन कीजिएगा। और मेरी बनाई video अगर आपको ज़रा सा भी पसंद आती है तो video को लाइक शेयर ज़रूर से कीजिएगा। तो चलिए शुरू करते हैं। बहुत सारे लोग क्या करते हैं, street dog का कभी भी डिवॉर्मिंग नहीं कराते, तो लोग डिवॉर्मिंग आपको ज़रूर से करानी चाहिए street dog की। अगर आप वो कराते हो तो आप देखोगे कि जो 90% जो प्रॉब्लम है dog की हेल्थ की वो अपने आप ही दूर हो जाती है। दूसरा, अगर आपको dog को अच्छे से आप खाना दे रहे हो या फिर रेगुलर भी उसको सुबह शाम रोटी दे रहे हो तो आप देखोगे कि कभी कभार उसकी हेल्थ अच्छे बढ़ जाती है और कभी कभार उसकी हेल्थ डाउन हो जाती है और dog खाना भी नहीं खाता। बट आपको उसके डाइट में थोड़ा बहुत चेंजेस आपको ज़रूर से करना पड़ सकता है। एक हाई प्रोटीन dogfood आपको बनाने के लिए आपको सबसे पहले क्या करना है, आपको मार्केट से चिकन थोड़ा सा लेना है और जो चिकन फिंगर होते हैं वो भी आपको लेना है। वो आपको ज़्यादा महंगे नहीं मिलेंगे, हाँ सस्ते आपको देखने को मिलेंगे, आपको तीस चालीस रुपये में आपको आराम से मिलेंगे। और उसके अलावा जो चिकन होता है वो थोड़ा सा आपको तीस चालीस रुपये डाल के उसको भी आपको ऐड कर लेना है चार पाँच पीसेस। घर पे आप जैसे लेके आते हो उसको अच्छे से गर्म पानी कीजिएगा, उसको अच्छे से साफ़ कीजिएगा। साफ़ करने के साथ साथ आप देखोगे कि जो रफ़ स्किन है वो आपको निकाल लेनी है। उसके अलावा जो आगे के नाखून होते हैं, जो हार्ड स्किन होती है वो भी आपको कट कर लेना है और वो सब कुछ निकालना है। अगर dog आपका नाखून वगैरह खाता है, वो स्किन खाता है, तो उससे क्या होगा कि आपके dog को इन्फेक्शन होने के चांसेस है, इसलिए वो आपको कट करना है या फिर निकाल देना है। उसके बाद आपको क्या करना है कि उसको बॉईल कर लेना है। अच्छा, उसमें आप एग भी डाल सकते हो, ज़्यादा बेटर रहेगा। तो अगर आपको नहीं डालना है तो आप बाद में भी उसको ऐड कर सकते हो। तो जैसे वो चिकन फिंगर या चिकन बॉयल हो जाता है तो आपको ध्यान रखना है उसको क्रश कर लेना है। क्रश करने के बाद जो भी नाखून आपके हाथ में आते हैं, जो भी बोन्स आपके हाथ में आते हैं, वो उसको निकाल के बाहर फेंक देना है, वो आपको dog को नहीं खिलाना है। जो स्किन, जो, जो चर्बी होती है और जो बाकी का जो मटेरियल होता है वही आपको dog को देना है। बॉयल पानी होता है वो भी आपको ऐड करना है खाने के अंदर। तो उसके अंदर आप चावल डाल के या फिर रोटी क्रश करके उसके अंदर दे सकते हो। उसके अलावा उसको और भी अच्छा बनाने के लिए आप क्या कर सकते हैं कि तीस रुपये की मार्केट में ग्रेवी आती है, वो भी आप उसके अंदर डाल सकते हैं। या फिर अगर आपके घर में एग वगैरह हो जो पाँच दस रुपये में मिलते हैं, वो भी आपको डाल के उसके क्रश करके उसके अंदर आप डाल सकते हैं। तो ये आप ऐसा एक diet plan बना सकते हो जो कि आप वीक में एक बार उसको अगर दोगे तो ज़्यादा बेटर रहेगा उसके हेल्थ के लिए। दूसरा, जो dog को क्या होता है, ज़्यादा प्रोटीन के लिए बहुत सारे लोग क्या करते हैं, कुछ भी खाने को दे देते हैं, बट ऐसा नहीं करना है आपको। आपको रोटी और दही का इस्तेमाल करना है, वो ज़्यादा बेटर रहेगा। कभी कभार आपके पास दही नहीं तो आप छाछ का भी यूज़ कर सकते हो। और अगर आपके पपी को या फिर dog को और भी मोटा अच्छा करने के लिए आपको क्या करना है, एक dogfood लेके आना है और जो आप dog, dog को जो भी खाना देते हो क्रश करके या फिर ऐसे ही, तो उसके अंदर dogfood थोड़ा सा मात्रा में मिला के ज़रूर से दीजिएगा। क्योंकि क्या होता है, street dog को अगर थोड़ा भी प्रोटीन आप देते हो तो देखोगे कि आप उसकी हेल्थ काफ़ी ज़्यादा अच्छी बढ़ने लगती है।
अगर सब कुछ ट्राई करने के बाद भी आपका dog की हेल्थ अच्छी खासी नहीं बढ़ रही तो आप लीवर टॉनिक या फिर उसको सप्लीमेंट भी यूज़ कर सकते हो, वो आपको सौ रुपये के अंदर आराम से मिल जाएगी। वो आपको एक बार अगर आप दोगे तो भी ज़्यादा बेटर रहेगा। जो विदेशी नस्ल होती है, जो बाहर की नस्ल होती है, उसमें क्या होता है कि dog को अगर आप मिल्क वगैरह देते हो तो उनको डाइजेस्ट नहीं होता, लूज़ मोशन होता है। बस street dog के केस में ऐसा नहीं है। Street dog में क्या होता है कि जैसे आप उसको जो थोड़ा बहुत मिल्क अगर उसको देते हो, उसके अलावा उसके अंदर पानी अगर आप डाल देते हो तो आप देखोगे कि वो अच्छे से खा लेता है। तो street dog को सिक्सटी परसेंट मिल्क और फोर्टी परसेंट पानी डाल के भी आप अच्छे से उसको रोटी के साथ दे सकते हो, तो वो भी ज़्यादा अच्छा होता है उनके। कभी-कभी आप वीक में एक बार उसको दे सकते हो। इसके अलावा कभी-कभार आप उसको जैसे कि चावल वगैरह दे सकते हो, राइस होता है, कभी-कभार उसको रोटी या फिर कभी-कभार उसको आप बोल सकते हो भाकरी वगैरह बोलते हो, वो भी आप उसे दे सकते हो, तो वो अच्छे से dog खा लेता है, उसमें काफ़ी ज़्यादा न्यूट्रिशन होता है। बस तीखा तला हुआ मीठा आपको dog को नहीं देना, कोई भी dog को, चाहे street dog हो चाहे विदेशी नस्ल हो। उसके अलावा जैसे कि फ्रूट वेजिटेबल्स भी आप dog को दे सकते हो, street dog भी काफ़ी अच्छे से खा लेते हैं, कभी टोमेटो भी खा लेते हैं अच्छे से, कभी कभार उसको काफ़ी ज़्यादा अच्छे फ्रूट अच्छे लगते हैं तो वो फ्रूट भी आप उसे दे सकते हो। तो काफ़ी नेचुरली वो अच्छा काम करता है प्रोटीन न्यूट्रिशन का, जिसके कारण आपका पपी या फिर dog काफ़ी हेल्दी रहता है। इसके अलावा अगर आपके पास कोई पपी है तो उसको आप जैसे कि बाहर का जो सेरेलैक्स आता है वो भी आप उसे दे सकते हो, वो दो सौ रुपये के आसपास आपको देखने को मिलेगा। बस सेरेलैक्स काफ़ी अच्छा होता है पपीज़ के लिए, आप वो उसे दे सकते हो। फिर धीरे धीरे उसके अंदर आप जैसे कि आपका पपी बड़ा हो जाता है, dog बड़ा हो जाता है, तो आप जो दलिया भी दे सकते हो, काफ़ी ज़्यादा न्यूट्रिशन होता है। सोयाबीन की वड़ी होती है वो आपको उबाल के उसको भिगो के आप वो भी आप उसे दे सकते हो, तो वो ज़्यादा बेटर रहेगा, dog अच्छे से खा लेता है। बस street dog जनरली जो नॉर्मल खाना होता है वही ज़्यादा उनको अच्छा लगता है, इसलिए जितना हो सके उतना आप नॉर्मल रखिएगा तो ज़्यादा बेटर रहेगा। अगर जैसे आप कभी कभार ग्रेवी या dogfood देते हो तो उनके लिए काफ़ी ज़्यादा अच्छा होता है, तो वो अगर वो आप देते हो तो ज़्यादा बेटर रहेगा, उनको भी काफ़ी अच्छा लगेगा और उनको खाने में भी काफ़ी टेस्ट लगेगा। बट रेगुलर मत दीजिएगा, नहीं तो street dog को वो हैबिट लग जाएगी, तो फिर वो वही खाएंगे। चिकन वगैरह आप दे सकते हैं, लेग पीस वगैरह उसको दे सकते हैं, कभी कभार कलेजी हो गया, फिर कभी कभार मटन ग्रेवी हो गई, वो सब कुछ आप उसे दे सकते हो, ज़्यादा बेटर रहेगा। सुबह मॉर्निंग में आप क्या कर सकते हो कि जैसे कि ब्रेड वगैरह हो गया, टोस्ट वगैरह हो गई, ऐसा सब कुछ आप street dog को दे सकते हो। या फिर सुबह मॉर्निंग उठ में उठने के बाद उसको थोड़ी सी जो रोटी होती है वो थोड़ी सी कड़क करके गर्म करके तेल लगा के वो भी आप उसे दे सकते हो और ज़्यादा अच्छा रहेगा। अगर तेल ना लगाओ तो भी थोड़ी सी क्रंची करके आप उसे दे सकते हो तो अच्छा रहेगा। वो भी सुबह सुबह dog खाना काफ़ी ज़्यादा पसंद करते हैं। बट जनरली आप ब्रेड या बिस्किट वगैरह दे सकते हो। बिस्किट्स आपको ऐसे दीजिएगा जैसे क्रीम वाले हो गए, वो सब आपको नहीं देने के, जो नॉर्मल बिस्किट होते हैं वो आप उसे दे सकते हैं। तो गाइस अगर आप इतना सब करोगे तो यही बहुत कुछ हो जाता है। बस dog को वैक्सीनेशन और डिवॉर्मिंग कंपलसरी आपको करानी है। तो आपको अगर video अच्छी लगी तो प्लीज़ video को लाइक शेयर ज़रूर से कीजिएगा। और ये अगर आप dogfood जो ऐसे सब कुछ बताए ये सब फॉलो करते हो तो आपके dog का जो हेल्थ है अच्छे से ज़रूर से ग्रोथ कर सकता है। तो वो सब कुछ आप पे डिपेंड करता है।